नमस्कार सभी दोस्तों का स्वागत है Mukesh mahendra education चैनल पर, और मैं आपका दोस्त महेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। बिल्कुल दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों के कमेंट आ रहे थे कि भैया आप बताइएगा passage आएगा हमारे, ठीक है, passage passage तो दोस्तों देखो, passage ही आपको पास करवाएगा दोस्तों, पास करवाने इंग्लिश में आपको passage ही पास करवाएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो passage आपके गलत नहीं होना चाहिए दोस्तों, आपको पता तो होगा भाई, जैसे passage आपके तीन आएंगे, कितने passage आएंगे? तीन passage आएंगे दोस्तों। कितने passage आएंगे? तीन passage आएंगे। और कितने नंबर के रहने वाला? पहला passage आपके आएगा दोस्तों नौ नंबर का, और दूसरा passage आएगा आपके छः नंबर का, और तीसरा passage आएगा दोस्तों सेक्शन डी के अंदर छः नंबर का। तो यहाँ पर आप देखेंगे छः छः बारह और नौ कितने हो गए? इक्कीस नंबर हो गए, यानी इक्कीस नंबर का आपके passage आएगा दोस्तों। तो इक्कीस नंबर अब देखिएगा, अगर आपको फिक्स करने हैं तो देखिएगा इस वीडियो को आपको पूरा जरूर देखना है, ठीक है। अब करना क्या है दोस्तों, passage में हमें किन बातों पर ध्यान रखना है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको मैं पूरा passage पढ़ने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ओनली फॉर आपको करना क्या है देखिएगा, ठीक है। इस तरीके से आपके सामने passage होगा, passage को आपको पढ़ना नहीं है, ये passage आप दे रखा है तो बिल्कुल आप इसे पढ़िए मत। सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहला काम आपको करना है दोस्तों, इसके क्वेश्चन आंसर आप, आपको देखने हैं। जैसे ये प्रमुख आपके सामने देखो passage में से क्वेश्चन पूछे गए हैं, पहले इन क्वेश्चन को आप पांच बार पढ़ेंगे। कितनी बार पढ़ेंगे? पांच बार पढ़ेंगे दोस्तों। पहला काम आप यही करेंगे। देखिएगा क्वेश्चन को पढ़िएगा। पहला क्वेश्चन पूछा है व्हाट इज ए हॉबी पूछा है, दूसरा पूछा है how is a hobby different from other occupations, ठीक है। Why does why does one take one take up a hobby. इसके बाद चौथा पॉइंट पूछा है give one explain of an occupations which a hobby to one to one man and work to another, ठीक है। तो इस तरीके से यानी मेरे कहने का मतलब है कि क्वेश्चन को आप पांच बार पढ़ेंगे। कितनी बार पढ़ेंगे? पांच बार पढ़ेंगे। इनको पढ़ने के बाद दोस्तों फिर आपको दोस्तों क्या करना है, passage को देखना है। और दोस्तों ज़रूरी बात तो ये है कि इसमें जो है इस passage में देखो पहले क्वेश्चन पहला या दूसरे, ठीक है, पहले और दूसरे क्वेश्चन का जो आंसर मिलेगा दोस्तों आपको passage में से, वो पहले पैराग्राफ के अंदर ही मिलेगा, या तो पहले पैराग्राफ में मिलेगा या फिर दूसरे पैराग्राफ में, ठीक है। तो ये बात तो बिल्कुल कॉमन है दोस्तों, पहला क्वेश्चन जो पूछा जाएगा उसका आंसर जो है वो पहले पैराग्राफ में ही होगा दोस्तों आंसर, ठीक है। अब यहाँ पर देखो करना कुछ नहीं है, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, बिल्कुल इंग्लिश नहीं आती है मुझे पता है, तो करना क्या है दोस्तों, बिल्कुल जिनकी इंग्लिश वीक है उनको सबसे पहले यही करना है, आपके नंबर नहीं कटने वाले बिल्कुल आप ये अगर ये तरीका अपनाते हैं तो। सबसे पहले करना क्या है, आप देखेंगे पहला पॉइंट देखेंगे, सबसे पहले पहले इसको पाँच बार पढ़ लेना है दोस्तों। पाँच बार पढ़ने के बाद आप देखेंगे व्हाट इज़ ए हॉबी, ठीक है, व्हाट का मतलब होता है क्या, ठीक है, तो थोड़े शब्द डब्ल्यू एच वर्ड याद कर लेना, जैसे व्हाट का मतलब क्या होता है क्या, ठीक है, वेयर मीन्स क्या होता है कहाँ, when means कब होता है कब, ठीक है, वाई मीन्स क्या होता है क्यों, इस तरीके से how many यानी कितने, how much यानी कितना दूर, इस तरीके से थोड़ा पता होना चाहिए। कोई नहीं है तो कोई बात नहीं, आप देख लेना। तो what is a hobby, what is a hobby, तो ये देखिएगा थोड़ा, is a hobby, is a hobby, ये जो शब्द ये कहाँ मिलेगा आप देखेंगे इसमें, ठीक है। तो what is a hobby यानी हॉबी जो है वो क्या है, तो what is a hobby, a hobby is, देखो ये आ गया ना पहला, तो यानी पहले ये बात तो आप ध्यान रखिएगा, पहले जो क्वेश्चन है उसका आंसर पहले पैराग्राफ में मिलेगा। तो यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि ए हॉबी is an, ठीक है, okay occupation that one takes up during, ठीक है, वंस लर्निंग लीजर टाइम, ठीक है। तो ये जो है वो पहले का आंसर हो गया दोस्तों, ठीक है। आप सबसे शब्द मिलाना दोस्तों, प्रमुख जैसे वर्ड से वर्ड मिलाना है, आप देखते हैं तो इसका यहाँ पर आंसर ये हो जाएगा। इसके बाद ठीक है, हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर मिल गया और ये आपके एक नंबर हो गया कंप्लीट। इसके बाद दूसरा देखिएगा कि how is a hobby different from other occupations, ठीक है, ये आपके सामने दे रखा है। तो यहाँ पर करना कुछ नहीं है, is a hobby different from other, different from other, ये शब्द थोड़ा सा पता ध्यान रखना, डिफरेंट फ्रॉम अदर ये शब्द कहाँ मिलता है, डिफरेंट फ्रॉम अदर, इसमें देखो दोस्तों डिफरेंट फ्रॉम अदर कहाँ मिल रहा है, इस passage में देखो, इस तरीके से आपको देखना है। इस passage में देखो दोस्तों डिफरेंट फ्रॉम अदर कहाँ मिल रहा है, ढूंढो इसमें कहाँ मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं सेकंड पैराग्राफ मैंने कहा था दोस्तों, बिल्कुल या तो फर्स्ट पैराग्राफ में मिलेगा या सेकंड पैराग्राफ में मिलेगा पहले दूसरे क्वेश्चन का आंसर। तो यहाँ पर देखो ये सब देखा, a hobby is different from, देखो ये मिल गया। तो बिल्कुल यहाँ से लगा के दोस्तों आपको देखो यहाँ से लगा के इसका आंसर आप लिख सकते हैं दोस्तों यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक। तो ये इसका आंसर हो गया, ये पूरी लाइन उतार लेनी है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा बिल्कुल। तो ये अपने किसका आंसर हो गया, दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो गया इस तरीके से। ये ऐसे ही करना है बिल्कुल दोस्तों, एग्जाम में आपको ऐसे ही करना है। अगर इसी तरीको इसी तरीके से आप करेंगे तो बिल्कुल आपको नंबर मिलेंगे। और बाकी दोस्तों आप ऐसे करना शुरू कर दिया ना, जैसे पहला लगे है आपके मर्जी हो जितने छाड़ देते हो, तो ये बिल्कुल आपको गलत नंबर मिलेंगे, कुछ भी नहीं, नंबर नहीं मिलने वाले। यानी क्वेश्चन को थोड़ा मिला के फिर आपको करना है। अब देखो why does why does one take up a hobby, ठीक है, इंग्लिश पढ़ना नहीं आता, अर्थ नहीं आता, कोई बात नहीं, ठीक है। तो does one take up a hobby, अब इसका आंसर देखिएगा, take up a hobby, one take up a hobby, one यहाँ पर क्या लिखा आ रहा है, one take up a hobby, one take up a hobby. अब इसमें देखो one take up a hobby कहाँ लिखा होगा, one take up a hobby, इसमें देखो दोस्तों, यानी हमें जो है पहले और दूसरे क्वेश्चन का आंसर का तो इस दोनों पैराग्राफ में मिल गया शुरुआत में। अब देखो तीसरे पैराग्राफ में देखो one takes up a hobby, ये मिल गया दोस्तों बिल्कुल। तो इसका आंसर आप यहाँ से लगा के दोस्तों, ठीक है, यहाँ से लगा के आप इसको यहाँ तक कर सकते हैं, यानी ये लाइन पूरी यहाँ से लगा के यहाँ तक उतार देना दोस्तों इस तीसरे क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो बिल्कुल आपको नंबर पूरे मिल जाएंगे दोस्तों। इसी तरीके से लाइन से लाइन आपको मिलानी है। चौथा आपके सामने क्या दे रखा है कि give one ex Example of an occupation which is a hobby to one man and work to another पूछा है, अनदर। तो देखो देखिएगा इसमें देखिएगा आप, इसमें क्या आ रहा है, यहाँ से ये शब्द हैं occupations which a hobby to, यहाँ पर देखो ए हॉबी लिखा आ रहा है, ए हॉबी टू वन। तो दोस्तों आपको पता होगा a hobby to one man ये शब्द लिखा आ रहा है, ठीक है, ऑक्यूपेशंस। तो ये देखिएगा ये कहाँ मिलता है, तो दोस्तों आपको ये पता होगा कि भाई ए हॉबी जो है शब्द आया है ए हॉबी, तो ए हॉबी तो ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ए हॉबी तो हमने ये तो आंसर ले लिया है, ये तो हो ही नहीं सकता। दूसरा हमने ये भी ले लिया भाई a hobby is different from, ये भी हमारा आंसर हो चुका है दूसरे का, और तीसरा भी हमारा हो चुका है, यहाँ पर वन से लगा ये हो गया। तो ए हॉबी और कहाँ लिखा हो सकता है, इसमें देखो ए हॉबी और कहाँ लिखा है, ये रहा दोस्तों ये a hobby, a hobby similarly photogra-, photography is work. तो यहाँ से लगा के बिल्कुल दोस्तों ए हॉबी यहाँ से लगा के आप इसका आंसर जो है वो यहाँ तक लिख सकते हैं, ये, ये, ये लाइनें पूरी उतार सकते हैं। तो बिल्कुल दोस्तों इसी तरीके से आपको यानी पैसेज करना है, यानी लाइन से लाइन मिलानी दोस्तों, बिल्कुल ऑटोमेटिक ये अपना आंसर राइट होता जाएगा और आपको एग्जाम में बिल्कुल पूरे में से पूरे नंबर मिलेंगे। इसी तरीके से आपको करना है एग्जाम में, ठीक है। यानी मेरे कहने का मतलब है कि दोस्तों लाइन से लाइन आपको मिलानी है, इस पैसेज में देख लेना कि कौन सी क्या लाइन किस प्रकार से है। और वैसे दोस्तों मॉर्निंग में क्लास में और लूँगा दोस्तों, ठीक है, दो तीन पैसेज और करवाने की कोशिश करूँगा। तो इस तरीके से आपको करना है दोस्तों। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें और चैनल पर नए तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे वापस आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। Okay, thank you.